Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK YouTube channel पे। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर भारत की जलवायु से संबंधित भारत के भूगोल के 25 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आया हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। क्वेश्चन नंबर 376 और इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है, मानसून वर्षा की विशेषता नहीं है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। टोटल 25 क्वेश्चन है, 25 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन के आंसर आपके सही होते हैं आपको कमेंट करके हमें बताना है, खुद का नॉलेज चेक करना है। इसका आंसर है ऑप्शन डी, वर्षा होने वाले दिनों की निरंतरता। वर्षा होने वाली दिनों की निरंतरता मानसून वर्षा की विशेषता नहीं है। फिर मौसमी वर्षा, अनिश्चित तथा अनियमित वर्षा और वर्षा का असमान वितरण, तीनों सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, चेन्नई में झाड़ों में वर्षा होती है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, उत्तर पूर्वी मानसून से होती है चेन्नई में झाड़ों में वर्षा, विंटर में वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण पश्चिम मानसून से संपूर्ण भारत में कुल कितने प्रतिशत वर्षा मिलती है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, लगभग 75% वर्षा मिलती है दक्षिण पश्चिम मानसून से संपूर्ण भारत में। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, विश्व में सर्वाधिक वर्षा मा मावसिनराम मानसिनराम में होने का कारण है। विश्व में सर्वाधिक वर्षा मेघालय के मानसीराम में होने का कारण क्या है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, पहाड़ियों का कृपाकार आकृति में होना। पहाड़ियों का कृपाकार आकृति में होना विश्व में सर्वाधिक वर्षा मानसीराम में होने का कारण है। चलते हैं अगले क्वेश्चन में, ग्रीष्म काल में आने वाले तूफानों को निम्नलिखित में से किस राज्य में काल वैशाखी के नाम से जाना जाता है? ग्रीष्म काल में आने वाले तूफानों को निम्नलिखित में से किस राज्य में काल वैशाखी के नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी, पश्चिम बंगाल राज्य में काल वैशाखी के नाम से जाना जाता है ग्रीष्म काल में आने वाले तूफानों को।
नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण पश्चिम मानसून काल में निम्नलिखित स्थानों में से सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? दक्षिण पश्चिम मानसून काल में निम्नलिखित स्थानों में से सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, चेन्नई में होती है दक्षिण पश्चिम मानसून काल में सबसे कम वर्षा। चलते हैं अगले क्वेश्चन में, भारतीय उपमहाद्वीप पर ग्रीष्म ऋतु में उच्च तापमान एवं निम्न दाब हिंद महासागर में वायु का आकर्षण करते हैं, तो जिसके कारण प्रभावित होती है। अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, दक्षिण पश्चिम मानसून। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन में, भारत में सबसे कम वर्षा का क्षेत्र है। भारत में सबसे कम वर्षा का क्षेत्र कौन सा है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, कच्छ से लेकर पंजाब हरियाणा तक भारत में सबसे कम वर्षा का क्षेत्र है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भारत में वर्षा का आधिक्य होते हुए भी यह देश प्यासी धरती समझा जाता है, इसका कारण है। भारत में वर्षा का आधिक्य होते हुए भी यह देश प्यासी धरती समझा जाता है, इसका कारण क्या है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी, इनमें से सभी। वर्षा के पानी का तेजी से बह जाना, वर्षा का पानी शीघ्रता से भाप बनकर उड़ जाता है, वर्षा का कुछ थोड़े ही महीनों में जोर होना। अगला क्वेश्चन, आम्र वर्षा है, मैंगो शोवर है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, बिहार एवं बंगाल में मार्च एवं अप्रैल में होने वाली वर्षा है आम्र वर्षा। भारत के उत्तर पश्चिम भाग में शीतकाल में वर्षा होती है। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, पश्चिमी विक्षोभों से भारत के उत्तर पश्चिम भाग में शीतकाल में वर्षा होती है। नेक्स्ट, मानसूनी जलवायु की प्रमुख विशेषता है। मानसूनी जलवायु की प्रमुख विशेषता है, तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा, वायु की दिशा में मौसमी परिवर्तन। ऑप्शन डी सही हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, यद्यपि भारत का केवल दक्षिणी भाग उष्णकटिबंध में स्थित है, तथापि संपूर्ण भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय है, इसका कारण है। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी, ऊंची हिमालय पर्वत श्रेणियाँ उत्तरी ठंडी हवाओं से इसकी रक्षा करती है। ऊंची हिमालय पर्वत श्रेणियाँ उत्तरी ठंडी हवाओं से इसकी रक्षा करती है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत का अधिकांश भाग कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, पर इसे एक उष्णकटिबंधीय देश कहते हैं, क्योंकि भारत का अधिकांश भाग कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, पर इसे एक उष्णकटिबंधीय देश कहते हैं, क्योंकि।
तो इसका आंसर है ऑप्शन डी, देश की जलवायु का निर्धारण उष्णकटिबंधीय मानसून से होता है। देश की जलवायु का निर्धारण उष्णकटिबंधीय मानसून से होता है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे पुराना सूखा स्थान है? निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे पुराना सूखा स्थान है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी लेह, सबसे पुराना सूखा स्थान है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य है। उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी तमिलनाडु है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः प्राप्त होती है। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है भारत की सर्वाधिक वर्षा। नेक्स्ट, मानसून किस भाषा का शब्द है? मानसून किस भाषा का शब्द है? तो इसका आंसर है ऑप्शन है अरबी। मानसून अरबी भाषा का शब्द है। तो निम्न में से किस राज्य में प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव होता है? निम्न में से किस राज्य में प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव होता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी तमिलनाडु राज्य में प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव होता है। नेक्स्ट, भारत के पश्चिमी समुद्री तट पर वर्षा किस मानसून से होती है? भारत के पश्चिमी समुद्री तट पर वर्षा किस मानसून से होती है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी दक्षिण पश्चिम होती है भारत के पश्चिमी समुद्र तट पर वर्षा। नेक्स्ट, भारत के किस राज्य में जाड़े के मौसम में वर्षा होती है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य में जाड़े के मौसम में वर्षा होती है। नेक्स्ट, भारत के किस राज्य में जाड़े के मौसम में वर्षा होती है? तो ऑप्शन बी तमिलनाडु आएगा। नेक्स्ट, अक्टूबर गर्मी का प्रमुख कारण क्या है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी उच्च आर्द्रता के साथ संबंध उच्च तापमान। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, अक्टूबर गर्मी का प्रमुख कारण है। नेक्स्ट, अक्टूबर और नवंबर के महीनों में कहाँ अधिक वर्षा होती है? अक्टूबर और नवंबर के महीनों में कहाँ अधिक वर्षा होती है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी कोरोमंडल तट में। तो कोरोमंडल तट में अक्टूबर और नवंबर के महीनों में अधिक वर्षा होती है। क्वेश्चन नंबर 400, भारत के पश्चिमी तटों में ग्रीष्म में अति उच्च वर्षा मुख्यतः किसके कारण होती है? भारत के पश्चिमी तटों में ग्रीष्म में अति उच्च वर्षा मुख्यतः किसके कारण होती है?
तो इसका आंसर है ऑप्शन ए उष्णकटिबंधीय अवस्थिति। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, उष्णकटिबंधीय अवस्थिति के कारण अति उच्च वर्षा मुख्यतः होती है। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों वीडियो अच्छा लगो तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।